नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आ गया हूँ कि नए वीडियो के साथ। देखिए दोस्तों, ये है Notebook Sticker, हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस पर हमने ग्रेडियंट डाल रखा है, light red and dark red. इस पर हमने ग्रेडियंट का पैटर्न डाल रखा है काफ़ी अच्छा, और एक प्लेन कलर का है, अलग अलग वेक्टर लगा रखा है। इस टाइप का पूरा हम डिज़ाइन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फाइल में गए, यहाँ पे न्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। Then C M by के होना चाहिए एंड then resolution होना थ्री हंड्रेड, then okay करेंगे। देखिए यहाँ पे ए फाइव है, यहाँ पे ए फोर पे क्लिक करना है, ठीक। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे मिलीमीटर की जगह सेंटीमीटर करना है। देखिए यहाँ से हमें एक रेक्टेंगल बॉक्स लेना है, ले लिया हमने बॉक्स। उसके बाद इसका साइज़ लेना है। देखिए इसको सेलेक्ट किया, हम करेंगे एट पॉइंट फाइव, टैब दबाएंगे और इसको हम कर देंगे फाइव। ये होता है स्टिकर साइज, Notebook Sticker का साइज ये होता है। उसके उसके बाद हमें एक बॉक्स लेना है, ठीक। उसके बाद देखिए सेंटीमीटर को इंचेस में करना है कन्वर्ट, सेलेक्ट करना है बॉक्स जो हमने लिया है, उसको हम करेंगे zero point one, tab zero point one, दोनों को सेलेक्ट करेंगे, object align, align distribute, left top, इस पर हम गाइडलाइन रखेंगे। देखिए ठीक, दोनों को सेलेक्ट किया, राइट बॉटम, यहाँ पे भी हम गाइडलाइन रखेंगे, ठीक। इसको डिलीट। अब हमें एक बॉक्स बनाना है। देखिए जो हमने गाइडलाइन ले रखा है उसी साइज का हमें एक बॉक्स बनाना है, ठीक। देखिए बन गया हमारा। इसको हमने सेलेक्ट किया, सेंटर कर दिया। इसका हम कलर कर देते हैं, कुछ भी कर सकते हैं कलर। देखिए ये कलर कर दिया, इसको हम कर देते हैं वाइट। इन दोनों को सेलेक्ट करके इसका आउटलाइन हम कर देते हैं डन, ठीक। उसके बाद क्या करना है, फाइल में जाना है, यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। एक ये ये तीन फोटो हम इंपोर्ट कर लेते हैं, एक दो तीन, ठीक। देखिए ये हमारा टेक्स्ट है, हमने टेक्स्ट ऑलरेडी टाइप कर रखा है। इसको हम कंट्रोल सी करेंगे, यहाँ पे है कंट्रोल we कर देंगे। कहाँ गया हमारा टेक्स्ट, ये है। इसको सेलेक्ट किया, शिफ्ट दबाया, ये वाली इमेज सेलेक्ट हो जाएगी। देखिए ये लग गया। उसके बाद हमें लगाना है ये, हम अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। ठीक, देखिए देखिए अब क्या करेंगे हम, फाइल के अंदर जाएंगे, यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। हमने ग्रेडियंट पैटर्न डाउनलोड कर रखा है, इसको हम इंपोर्ट कर लेंगे। इसको सेलेक्ट किया, ऑब्जेक्ट में गए, power clip, place inside frame. देखिए दोस्तों, हमारा जो स्टूडेंट Notebook Sticker जो हमारा फर्स्ट बन चुका है, इसको हम साइड कर लेते हैं। इसको हम पकड़ते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we कर देते हैं, इसको हम साइड रख लेंगे। अब इसको सेलेक्ट करेंगे अंदर वाले बॉक्स को, bitmap convert to bitmap, 500 C M by के दोनों टिक होना चाहिए, ओके करेंगे। सेलेक्ट बिटमैप, हम जाएंगे आर्ट थ्री डी इफेक्ट। देखिए जब पेज कर्व, आप इसको बढ़ा भी सकते हैं अपने हिसाब से, आप घटा भी सकते हैं। हम कम रखेंगे इसको, हम रखेंगे दस। अब इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, कुछ भी रख लीजिए। देखिए ये रख लेते हैं, देन ओके कर देते हैं। अब इस पे हम दूसरी इमेज लगाते हैं। देखिए ये वाली इमेज, शिफ्ट पेज अप, ये पीछे वाली इमेज डिलीट, डिलीट, इसको हम कर देते हैं बड़ा। ठीक ठीक है। देखिए इसको सेलेक्ट करेंगे हम, object power clip, edit power clip. इस पे यदि हम कोई कलर करते हैं तो कलर नहीं होगा क्योंकि हमने पीछे ऑलरेडी एक इमेज लगा रखी है। ऑब्जेक्ट में जाएंगे, power clip, edit power clip, इसको हम कर देते हैं डिलीट। ठीक, उसके बाद क्या करना है हमें, object power clip finish editing, इसको सेलेक्ट किया हमने, यहाँ पे जाएंगे, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक किया हमने, कोई भी कलर आप ले लीजिए। फिर यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, इसको हम ऊपर कर लेते हैं। ठीक, फिर यहाँ पे डबल क्लिक, इसको हम कर देते हैं ये। ठीक, इसको डबल क्लिक हम कर देते हैं इसका आ, ये, फिर डबल क्लिक यहाँ पे ये, यहाँ पे डबल क्लिक। आप अपने हिसाब से कोई भी कलर चूज कर सकते हैं। ठीक, ये यहाँ पे एक और कलर डाल देते हैं हम, ये ये, और इसको हम कर देते हैं ये ठीक, ओके कर देते हैं। देखिए पीछे का हमने, देखिए दोस्तों पीछे हमने ग्रेडियंट पैटर्न लगा दिया। ठीक, इसको हम सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, हम लगा देते हैं ये वाली फोटो, शिफ्ट पेज अप, ये डिलीट, इसको हम बड़ा करेंगे। इस पर अब आप चाहे तो कोई भी कलर, नॉर्मल कलर भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आपको मैंने तीन पैटर्न बता दिए हैं, सॉरी तीन पैटर्न बता दिए हैं। एक ग्रेडियंट पैटर्न लगा के, जो दो कलर का ग्रेडियंट है, एक में मैंने अलग-अलग ग्रेडियंट लगा दिया। देखिए इतने सारे ग्रेडियंट कलर लगा दिए हैं और एक सिंपल बैकग्राउंड रख के। ठीक दोस्तों, आप इस टाइप से आप अपना Notebook Sticker बना सकते हैं। दोस्तों अगर video pasand आई तो चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। थैंक यू दोस्तों।